जैश्री महांकाल जैश्री महांकाल दोस्तों आप सभी का आपके अपने चैनल में आपका एकबर फिर से बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभारे दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि हमें ये बाते किसी को भी नहीं बतानी चाहिए जिसे कि आपको नजर लग सकती इ इस वीडियो में हम उन पर ही चर्चा करेंगे लेकिन उसे पहले एक चोटा सनिमेदाने कि अगर आपकी जिन में कोई तकलीफ या परिशानी से आप बुजर रहे हैं या कोई आप मेरी मदद चाहते हैं अपनी कुंडली का विचलेशन करा के तो प्लीज आप वाटसप पर अपोन्मेंट लेकर बात कर सकते हैं उसका शुल्क लाग होए दोस्तों तो होता ऐसा है कि हम कहीं बार जाने अन जाने में कुछ ऐसी बाते लोगों को बता देते हैं जिसलिके हमारी परिशानिया खड़ी हो जाती है वो कौन सी बाते हैं ये तीन मिल्ट की वीडियो में आप जान पाएंगे और अगर आप इन्हें कैसे सही कर सकते ये भी आप इस वीडियो में जान पाएंगे इसे जानने के बाद आपकी शायद कहीं सारी परिशानियों का अंत हो जाए परिशानिय खत्म हो जाए और कहीं सारी पॉजिटिव उर्जा आपके साथ हमेशन है तो हम आगे वीडियो को बढ़ाते हैं दोस्तों उससे पहले एक छोटा सा मैं निविदन आप से करना चाता हूँ कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल से नहीं जुड़े हैं प्लीज आपर चैनल को सब्सक्राइब करें चेनल से जुड़ें 2016 प्लीज़ां को सब्सक्राइब करना है सबस्र पहले चीज जो आपको कभी किसी को नहीं बताना चाहिए चाहे कुछ भी क्यों नहों वह है दोस्तों हमारा धन क्यों मैं ये बात कहना हूँ क्योंकि धन जब भी पब्लिकली हो जाता है हमें बिलकुल सरकार को बताना चाहिए प्रॉपर इंकम टेक्स भरना चाहिए वो अलग विश्य है पर हमें हमारे आज पास पड़ो जो समाज जात विरादरी जो भी हमारे एक पूर्द डायरा होता है वह हमारे पास धन के बारे में चाहिए कम हो जादा हो जो भी हो पर हमारे आर्थिक इस्ति के बारे में नहीं पता होना चाहिए मतलब नहीं पता होने से सीधा सा मतलब है कि अगर विश्टी के पास धन होता है और लोगों को पता लगता है कि इनके पास धन है तो वो अपने कम है और गलत लोग इसका फाइदा जादा उठा रहे हैं तो पहले और मुख्य बात आपको ये कभी किसी को नहीं बताना चाहिए दूसरा हो गया पारिवारी बात है जैसे पती-पत्मी के बीच की बात है हमारे माता-पिटा के बीच की बात है जो गोपनी बात है जिसमें दो नहीं समझा सकते हैं और उसको नहीं समझाने की वज़े से कई बात ऐसी परिश्यानिय को जाती